Good morning to all of you. मैं चंदा राजपूत और आज आपको यहाँ पर बताने आई हूँ कि जब आपका रजिस्ट्रेशन लग जाता है और आपके पास आईडी और पासवर्ड भी आ जाता है तो आपने उसको लॉगिन कैसे करना है। तो बड़े ध्यान से इस वीडियो को देखिए और लास्ट तक वीडियो में बने रहिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल पाए। जैसे कि यहाँ पर रॉयल ट्रेड जो लिंक है मेरे पास में, इसमें मैंने आप क्लिक किया और क्लिक करते ही कुछ ऐसा पेज आपके सामने खुलेगा। ये जो यहाँ पर साइड में दो डॉट दिख रहे हैं, मेनू के सामने जो यहाँ पर दो डॉट दिख रहे हैं, आपने इस पर क्लिक करना है। नीचे आपका आ रहा है लॉगिन और लॉगिन पे आप क्लिक करेंगे तो आपका आईडी और पासवर्ड यहाँ पर नीचे मांगेगा। आपका जो आईडी और पासवर्ड है वो आपने डाल देना है। जैसे मेरे पास में ऑलरेडी सेव है तो जैसे मैं अपनी आईडी में यहाँ से खोल लेती हूँ, मेरा जो आईडी नंबर है ये है और मेरा जो पासवर्ड है ये है और उसको डाल देना है, आपने कर देना है लॉगिन। लॉगिन करने के बाद में आपके पास ऐसा पेज खुलेगा, आपकी activation डेट क्या है, आपकी टोटल टीम कितनी है, टोटल डायरेक्ट कितने हैं, एक्टिव डायरेक्ट कितने हैं, टोटल पिन अगर आपने कंपनी से पिन ली है आईडी जनरेट करने के लिए, एक्टिवेट करने के लिए, तो ये सारी यहाँ पर डैशबोर्ड में आ जाएगा। आपकी Self income कितनी है, Leval income कितनी है, रिवार्ड इनकम कितनी है, टोटल वैलेट में आपका कितना बैलेंस बचा है अगर आपने विड्रॉल कर लिया है तो, और नीचे री टॉपअप के लिए आपके पास कितना बैलेंस है और आपने टोटल यहाँ पर कितना विड्रॉल कर लिया है। और इसी के साथ में नीचे क्लिक here to copy, ये आपका रेफरल लिंक है। क्लिक here to copy में आप क्लिक करेंगे तो आपका जो रेफरल लिंक है वो कॉपी हो जाएगा और आप किसी का भी व्हाट्सअप खोल के वहाँ पर आप पेस्ट कर सकते हैं, वो आपका लिंक होगा। अब आपको बताती हूँ कि जो रजिस्ट्रेशन करते हैं अगर उनको पासवर्ड चेंज करना है तो वो कहाँ से करेंगे। आपने अकाउंट पे जाना है और अकाउंट से जाके my profile पे जाना है। My profile पे जाके आपने यहाँ पर चेंज पासवर्ड पे क्लिक करना है। आपने पहले यहाँ पर ओल्ड पासवर्ड डालना है जो आपका पहला पासवर्ड था, फिर आपने यहाँ पर न्यू पासवर्ड आपने जनरेट करना है जो भी आपने न्यू पासवर्ड बनाना है, और नीचे पासवर्ड कंफर्म जो आपने ऊपर न्यू पासवर्ड बनाया है वो आपने नीचे भी डालना है, तो आपका ये पासवर्ड आपका ये बन जाएगा। और सभी से निवेदन है कि अपना पासवर्ड आप किसी को भी ना दे, क्योंकि जब आप केवाईसी करते हैं तो वहाँ पे भी आपका पासवर्ड मांगा जाता है, तो पासवर्ड किसी को भी ना दे ताकि आपका जो विड्रॉल है कोई दूसरा बंदा ना लगा पाए। तो इसीलिए ही ओल्ड पासवर्ड का मैंने यहाँ पर आपको ये वीडियो बनाई है, क्योंकि काफ़ी सारी जो रजिस्ट्रेशन है वो मैंने भी की हुई है, जिसका पासवर्ड मैंने बनाया है।
और जिन्होंने मेरे को आइडिया दी है उनके पास भी आपका पासवर्ड है। तो कृपया करके आप अभी अपना जो पासवर्ड है वो आप चेंज कर लीजिए और जो भी आपने अपना पासवर्ड बनाना है वो आप इसमें डाल दीजिए ताकि आपका जो पासवर्ड है वो कोई ना ले पाए। So thank you so much all guys. आपको मेरी दी हुई जानकारी से आप बिल्कुल सहमत होंगे। तो आप अपने प्रोटेक्शन से आप काम करिए, अपना जो पासवर्ड है वो चेंज कर दीजिए और आपने आईडी कैसे लॉगिन करनी है वो भी आपको जानकारी पूरी मिल गई है। और thank you thank you all guys. और सर अपने घर में स्वस्थ रहिए, हेल्दी रहिए, फैमिली के साथ में खुश रहिए, टीम बनाइए और इनकम लीजिए और डेली विड्रॉल करिए। Good day.